बहुत बहुत स्वागत है साथियों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे Apni University RPSC exam online digital platform में। मैं आपके सामने Ashish Sir। देखिएगा स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लगातार आज सेकंड क्लास लेकर के आपके सामने आए हैं, और वो भी किसकी, सेल बायो की। दोस्तों ये जो क्लास है आपके लिए, आप चाहे फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं या Nd Grade की तैयारी कर रहे हैं, दोनों के लिए ही बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास है। और इस टॉपिक से, इस यूनिट से निश्चित मान करके चलना आपको दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। क्लियर है? तो स्टेप बाय स्टेप अपन थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। कल साथियों मैं आपसे जो नेक्स्ट टाइम बात कर रहा था वो ये था कि कोशिका सिद्धांत, सर कोशिका सिद्धांत के बारे में जो बात करने वाले थे वो कौन थे? स्लाइडन और स्वान थे। कौन थे साथियों? स्लाइडन और स्वान। अब ये स्लाइडन और स्वान हैं, इन्होंने लास्ट में क्या बताया था इसको लेकर के मैं बात कर रहा था। इन्होंने कहा था कि सभी सजीवों का शरीर, ऑल ऑर्गेनिजम्स की जो बॉडी होती है वो कोशिकाओं से बनी होती है। किससे बनी होती है? कोशिकाओं से। और इन कोशिकाओं में विदलन और विभाजन होते रहते हैं। ये बात भी आपको कोशिका सिद्धांत में बताई गई थी। नेक्स्ट, इसके बाद में मैंने आपको बताया था कि जो कोशिका होती है यह कोशिका किसी भी सजीव की प्राथमिक इकाई होती है, किसी भी सजीव की प्राथमिक इकाई होती है। साथ में याद रखना है, ये जो कोशिकाएं होती हैं इन कोशिकाओं में प्रजनन करने की क्षमता भी पाई जाती है। किसकी भाई? प्रजनन करने की क्षमता भी पाई जाती है। अब बात आती है कि ये जो कोशिका सिद्धांत है जिसे आप cell थ्योरी कह रहे हैं, इस कोशिका सिद्धांत का जो समर्थन किया है वो किसने किया है? तो नेक्स्ट टाइम मैं बता रहा था कि जो कोशिका सिद्धांत है इसका समर्थन जो किया था वो रुडोल्फ विर्चो ने किया था। और रुडोल्फ विर्चो नामक वैज्ञानिक ने बताया था ओमनी सेलुला ई सेलुला एक स्टेटमेंट, जिसका अर्थ था सभी नई cell की उत्पत्ति पूर्ववर्ती कोशिकाओं से होती है। क्लियर? ठीक इसके बाद में हमने कार्ल नेगेली का नाम भी लिखा था। ये कार्ल नेगेली क्या कह रहे थे? ये ये कह रहे थे कि सभी नई कोशिकाएं जो हैं वो पुरानी कोशिकाओं के विभाजन से बनती हैं। और लास्ट टाइम हमने एक क्वेश्चंस भी लिखा था, क्लियर है ना, जो आपके एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्लियर साथियों? तो अभी अपन थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, कोशिका की सामान्य जानकारी को लेकर के बात करते हैं। क्लियर? तो लिखना कोशिका की सामान्य जानकारी।
लिखिएगा कोशिका की सामान्य जानकारी। लिखेंगे आप कोशिका की कोशिका की सामान्य जानकारियां, कोशिका की सामान्य जानकारियां। क्लियर है? कोशिका की सामान्य जानकारियां क्लियर है साथियों? आपको याद रखना है संसार की सबसे बड़ी कोशिका। क्या याद रखना है? संसार की सबसे बड़ी कोशिका। सबसे पहला बिंदु, संसार की सबसे बड़ी सबसे बड़ी कोशिका, यानी लार्जेस्ट cell कह सकते हैं, लार्जेस्ट cell. क्लियर? संसार की सबसे बड़ी कोशिका आप कहेंगे शुतुरमुर्ग का अंडा। शुतुरमुर्ग का अंडा, इसी शुतुरमुर्ग के अंडे को अपन कहेंगे एग ऑफ ऑस्ट्रिच। क्लियर है साथियों? इसे ही हम क्या कहेंगे? एग ऑफ ऑस्ट्रिच कहेंगे। ये जो शुतुरमुर्ग का अंडा है, यदि इसकी साइज की बात की जाए, किसकी बात की जाए साथियों? साइज की, तो इसकी साइज भी अपने को याद रखनी है, तेरह सेंटीमीटर इंटू 7.5 सेंटीमीटर, जिसको हम किसमें व्यक्त करते हैं? डायमेंशन में व्यक्त करते हैं। किसमें? डायमेंशन में। क्लियर है साथियों? अपने को ये याद रखनी है कि संसार की सबसे बड़ी कोशिका अगर अपने से पूछ ली जाए तो कौन है? शुतुरमुर्ग का अंडा, जिसे हम एग ऑफ ऑस्ट्रिच कहते हैं, और इसका आकार जो है वो तेरह सेंटीमीटर इंटू सत्रह पॉइंट पांच सेंटीमीटर होता है। क्लियर है साथियों? याद रखिएगा। इसके बाद में हम बात करेंगे नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन अपने से क्या पूछा जाता है। अपने से पूछा जाएगा सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका।
सजीव जगत की सबसे छोटी, सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका, सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका, या फिर आपसे कह देगा स्मॉलेस्ट cell. सजीव जगत की जो सबसे छोटी कोशिका है मेरे प्यारे भाइयों, ये कौन सी है? याद रखिएगा, ये है सर यहां पर लेड लाई। कौन सी है? लेड लाई, लेड लाई। क्लियर है ना? कौन सी है? लेड लाई। लिख देता हूं लेड लाई, ये सबसे छोटी कोशिका है। क्लियर है? आपने नाम सुना होगा पीपीएलओ, एमपीएलओ, इनके बारे में भी अपन बात करेंगे। क्लियर है? चलते हैं थोड़ा सा आगे, थोड़ा सा आगे अपन चलते हैं। बात करता है वो प्लांट को लेकर। किसको लेकर भाई? प्लांट को लेकर के साथियों अपने से बात करेगा। तो यहां पर आप लिख देंगे प्लांट। क्या लिखेंगे साथियों? प्लांट लिखेंगे। देखिएगा प्लांट से संबंधित अगर अपने से बात करें, प्लांट में वो क्या पूछेगा अपने से? ये कहेगा कि सबसे बड़ी कोशिका बताइए। क्या कहेगा साथियों? सबसे बड़ी कोशिका बताइए। क्लियर है? फिर वो ये कहेगा सबसे छोटी कोशिका बताइए, और फिर वो अपने से कहेगा कि सबसे लंबी कोशिका बताइए। ये तीन चीजें अपने को बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए अगर एग्जाम की तैयारी हम कर रहे हैं तो। क्लियर है ना साथियों? एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, पहले बना है, आगे बनेगा। क्लियर है ना? समझ में आया? चलिएगा तो साथियों मैं क्या कह रहा हूं, प्लांट में सबसे बड़ी कोशिका, प्लांट में सबसे बड़ी कोशिका, प्लांट में सबसे बड़ी कोशिका कौन है? याद रखिएगा सर, एसिटोबुलेरिया एक कोशिकीय शैवाल है। एसिटोबुलेरिया, एसिटोबुलेरिया एक कोशिकीय शैवाल, एक कोशिकीय शैवाल, एसिटोबुलेरिया एक कोशिकीय शैवाल, ये सबसे बड़ी कोशिका है किसमें भाई? पादपों में। इसके बाद में साथियों क्वेश्चन करता है अपने से, पादप में या पादप की सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, पादप की सबसे छोटी कोशिका को लेकर साथियों वो बात करता है अपने से, तो भाई याद रखना है क्या सर, ये सबसे छोटी जो कोशिका है ये कौन सी है? याद रखिए माइकोप्लाज्मा गैलियोसेप्टिकम। क्या लिखेंगे? Mycoplasma gallisepticum, mycoplasma gallisepticum. Clear है? माइकोप्लाज्मा गैलियोसेप्टिकम, माइकोप्लाज्मा गैलियोसेप्टिकम को अपने को बहुत अच्छे से याद रखना है। ठीक इसी प्रकार अपने से क्वेश्चन कर दिया जाए कि प्लांट की सबसे बड़ी कोशिका, प्लांट की सबसे बड़ी कोशिका, प्लांट की सबसे छोटी कोशिका, और कह दे प्लांट की सबसे लंबी कोशिका, प्लांट की सबसे लंबी कोशिका, प्लांट की सबसे लंबी कोशिका, साथियों इसका जो आंसर होगा यह होगा रेमिक फाइबर, रेमिक फाइबर, रेमिक फाइबर को क्या कहेंगे आप? बोहेमेरिया नेबिया, बोहेमेरिया नेबिया।
याद रखिए ये इसका साइंटिफिक नेम है। ये इसका क्या है? साइंटिफिक नेम है। अब क्वेश्चन अपने से कर दिया जाए कि माइकोप्लाज्मा गैलियोसेप्टिकम का जो साइज है वो कितना है? सर 0.1 से 0.3 माइक्रो। क्लियर है ना? इतना साइज है इसका, इसका इतना साइज है, ये अपने को याद रखना है, जो कि एनसीईआरटी बुक कक्षा 11वीं, कहां भाई, क्लास इलेवेंथ की जो बुक है, इस इलेवेंथ की बुक में शायद पेज नंबर 83 पर दे रखा है। पेज नंबर 83 पर आपको ये देखने को मिलेगा। क्लियर है साथियों? ये छोटी छोटी चीजें हैं, ये अपने को सभी बातें बहुत अच्छे से याद रखनी है। क्लियर है साथियों? समझ में आ गया होगा। चलते हैं थोड़ा सा आगे। यदि मानव को लेकर के बात की जाए, किसको भाई? मानव को लेकर। लेकिन एक छोटा सा क्वेश्चन यहां से और बनता है, माइकोप्लाज्मा जो है इसे पादप जगत का जोकर भी कहते हैं। क्लियर? तो आप लिख सकते हैं माइकोप्लाज्मा को, लिखना माइकोप्लाज्मा को, माइकोप्लाज्मा को पादप जगत का, पादप जगत का जोकर भी कहा जाता है। क्लियर है? जोकर ऑफ प्लांट किंगडम लिख सकते हैं आप, जोकर ऑफ प्लांट किंगडम कौन है साथियों? सर माइकोप्लाज्मा है। कौन है? माइकोप्लाज्मा। तो ये सभी बातें अपने को बहुत अच्छे से याद रखनी है। पादप में सबसे बड़ी कोशिका पूछ ली जाए तो सर एसिटोबुलेरिया एक कोशिकीय शैवाल है। पादप की सबसे छोटी कोशिका पूछ ली जाए तो सर माइकोप्लाज्मा गैलियोसेप्टिकम है। और प्लांट की सबसे लंबी कोशिका पूछ ली जाए तो सर रेमिक फाइबर है, बोहेमेरिया नेबिया है। और माइकोप्लाज्मा जो होता है इसे हम पादप जगत का जोकर या बहरूपिया भी कहते हैं। क्लियर है ना? जोकर ऑफ प्लांट किंगडम कौन है? माइकोप्लाज्मा। कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। क्लियर है साथियों? चलते हैं थोड़ा सा आगे, बात करते हैं कि सर अगर ह्यूमन को लेकर के बात कर ली जाए, किसको? ह्यूमन को लेकर के बात कर लिया जाए तो क्वेश्चन करेगा मानव की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? लिख सकते हैं मानव में मानव में सबसे छोटी कोशिका। साथियों मानव में सबसे छोटी कोशिका याद रखना है कौन है? शुक्राणु। शुक्राणु को हम कहते हैं स्पर्म। क्लियर है? स्पर्म। इसके बाद में अपने से क्वेश्चन करता है, मानव में सबसे बड़ी कोशिका, मानव में सबसे बड़ी कोशिका आप कहेंगे सर ओवम, जिसे आप लिख सकते हैं अंडाणु। क्लियर है साथियों? अब याद रखिएगा, शुक्राणु से संबंधित अगर बात की जाए स्पर्मेटोजेनेसिस, क्लियर, और एक होता है ऊजेनेसिस, ऊजेने, ऊजेनेसिस। क्लियर है? एक तो स्पर्मेटोजेनेसिस है, स्पर्मेटोजेनेसिस, और एक क्या है? ऊजेनेसिस। दोनों को बहुत अच्छे से देखिएगा साथियों, स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं शुक्राणु जनन, शुक्राणु जनन, और ऊजेनेसिस को हम कहते हैं अंडजनन। क्लियर? शुक्राणु जनन की जो प्रक्रिया है ये निर्माण करती है किसकी, किसका निर्माण करती है साहब? शुक्राणु का निर्माण करती है, स्पर्म का निर्माण करती है। क्लियर? अंडजनन की जो प्रक्रिया है ये निर्माण करती है किससे, ये किसका? अंडाणु का, जिसे हम प्यार से क्या कह रहे हैं? ओवम कह रहे हैं। क्लियर है साथियों? ओवम। अब देखिएगा यहां पर बात आती है कि सर ये शुक्राणु है ना, ये क्या होता है? क्लियर है? तो साथियों ध्यान रखिएगा, एक संरचना यहां पर मैं बना रहा हूं आपके सामने। क्लियर है ना? ये कौन है सर? एक वो छोटी सी एक संरचना है अंडे के रूप में। क्लियर है ना? जहां पर अपने को एक मेम्ब्रेन दिखाई देती है, और ये जो मेम्ब्रेन होती है इसको हम कहते हैं कोरोना रेडिएटा। क्या कहेंगे साथियों? Corona radiata. मैं लिख देता हूं यहां पर कोरोना रेडिएटा, कोरोना रेडिएटा। अब देखिएगा कोरोना रेडिएटा इसको जो भेदने का कार्य करता है ये कौन करता है? सर शुक्राणु करता है। शुक्राणु की संरचना कैसी होती है मैं आपको यहां पर दिखाता हूं शुक्राणु किस प्रकार से होता है। सर हमने ये संरचना बनाई, ये भाग, और ये जो संरचना है ये किसको बताएगी? यहां पर शुक्राणु को बताएगी। ये संरचना है ना, ये किसको बता रही है? शुक्राणु को बता रही है। क्लियर है? शुक्राणु के साथियों अपने को तीन भाग देखने को मिलेंगे। ये जो भाग होता है इसको हम कहते हैं, जिसे अपन फोर पार्ट भी कह सकते हैं। क्लियर है ना? Four part. आपको ये जो टोपीनुमा भाग दिख रहा है इसको हम कहते हैं एक्रोसोम। क्या कहते हैं? एक्रोसोम। ये अंडाणु को क्या करेगा? भेदने का कार्य करेगा। अंडाणु के ऊपर साथियों आपको यहां पर कोरोना, कोरोना रेडिएटा और एक जोना पेलुसिडा नाम की मेम्ब्रेन होती है, इसको ये क्या करता है? भेदता है। क्लियर है ना? ये यहां पर ये इसका साथियों को जो आपको शुक्राणु दिखाई दे रहा है इसका मिड पार्ट होता है, मिड पार्ट, और ये जो पिछला भाग है इसको हम अपन यहां पर हिंड पार्ट कह देते हैं या फिर इसको हम टेल पार्ट भी कह देते हैं। कौन सा साथियों? टेल पार्ट, पूंछ वाला भाग कह देते हैं। क्लियर है? यहां पर आपको और संरचनाएं देखने को मिलती हैं। यहां पर अपने को और संरचनाएं देखने को मिलती हैं। देखिएगा ये जो भाग है यहां पर अपने को मिलेगा गोल्जी बॉडी। गोल्जी बॉडी जिसे कोशिका का यातायात प्रबंधक कहते हैं, आगे अपन पढ़ेंगे। और यहां पर जो आपको संरचना दिखाई दे रही है ये, ये इसके मध्य भाग में अपने को यहां पर देखने को मिलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। याद रखिएगा क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में साथियों पूछ लिया गया है। इसको हम कह देंगे क्या? माइटोकॉन्ड्रिया कह देंगे, जो कोशिका को क्या करता है? शक्ति प्रदान करता है। इसीलिए इस माइटोकॉन्ड्रिया को या सूत्रकणिका को हम क्या कहते हैं? Power house of the cell, या फिर कोशिका का क्या कहेंगे साथियों? शक्ति गृह कहेंगे। क्या कहेंगे साथियों? कोशिका का शक्ति गृह। अब देखिएगा आपने यहां पर देखी है कि शुक्राणु किस प्रकार से, अंडाणु किस प्रकार से। ये जब शुक्राणु कहां पर आएंगे, एक दूसरे के पास आएंगे, तो शुक्राणु और अंडाणु का मिलना है ना, संलयन होना क्या कहलाता है साथियों? फर्टिलाइजेशन। क्या कहलाता है? फर्टिलाइजेशन कहलाता है, निषेचन कहलाता है। और इस निषेचन से जो निर्माण होता है वो एक संरचना बनती है साथियों। यहां पर इस संरचना को हम कहते हैं गैमेट। क्या कहते हैं साथियों? गैमेट कहते हैं, यानी युग्मक कहते हैं। और इस गैमेट से आगे परिवर्तित होकर के जो संरचना बनती है इसको हम कहते हैं युग्मनज। क्या कहते हैं साथियों? युग्मनज कहते हैं, या फिर इसको हम कहेंगे जाइगोट। क्या कहेंगे? जाइगोट। और यही जो जाइगोट होता है ये आगे चल करके परिवर्तित हो जाता है किसमें? भ्रूण में, एम्ब्रियो में। किसमें भाई? एम्ब्रियो में परिवर्तित हो जाता है। और ये एम्ब्रियो जो है ये साथियों आपको ये जो संरचना है इसको अपन क्या कहते हैं? यूट्रस कहते हैं, जो माता के गर्भाशय में रोपित रहता है और क्या करता है? अपने अंदर वृद्धि महसूस करता है। अपने अंदर कहा वृद्धि महसूस करता है। माता के गर्भाशय जो होता है इस शरीर में यह पलता फूलता है। क्लियर है? ये अपने को बहुत अच्छे से याद रखना है। इसके बाद में साथियों एक छोटा सा क्वेश्चन और आता है कि मानव की या मानव में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तो मानव की सबसे लंबी कोशिका जो होती है वो होती है तंत्रिका कोशिका, जिसे हम क्या कहते हैं साथियों? न्यूरॉन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूरॉन्स। चलते हैं अगले पॉइंट पर, लिखेंगे मानव की सबसे लंबी कोशिका, मानव की सबसे लंबी या फिर आप कह सकते हैं लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट cell या कोशिका आप कहेंगे साथियों तंत्रिका कोशिका। कौन सी कोशिका है? तंत्रिका कोशिका, या इसको न्यूरॉन cell कहते हैं, न्यूरॉन cell, याद रखिएगा। इसकी यदि अपन संरचना की बात करें तो इसकी जो संरचना होती है कुछ इस प्रकार से होती है साथियों। आपने कहीं ना कहीं इसका डायग्राम जरूर देखा है साथियों। ये इसका डायग्राम है, ये इसका क्या है? डायग्राम।
ये इसका डायग्राम है। ये तंत्रिका कोशिका है। ये क्या है? तंत्रिका कोशिका। आपको ऐसी संरचना दिखाई देगी, क्लियर है ना? ये होती है तंत्रिका कोशिका। इसका जो कार्य है वो क्या है? इसका कार्य है सूचनाओं को, या अपन कह सकते हैं स्टिमुलस, संवेदनाएं को संप्रेषित करना, संप्रेषित करना इसका क्या है? प्रमुख कार्य है। ये साथियों कौन है? तंत्रिका कोशिका है। समझ में आया कि नहीं? जी सर, हमें बहुत अच्छे से समझ में आया है। अब साथियों अगर अपने से कह दे मानव शरीर के आकार के हिसाब से सबसे छोटी कोशिका, लिख सकते हैं मानव शरीर के आकार के हिसाब से सबसे छोटी कोशिका, मानव शरीर के आकार के हिसाब से सबसे छोटी कोशिका यदि है तो वो कौन है? सर आरबीसी है। कौन है? आरबीसी। आरबीसी बोले तो साथियों आप कहेंगे सर रेड ब्लड कार्पल्स। क्या कहेंगे? रेड ब्लड कार्पल्स कहेंगे। याद रखिएगा, इस रेड ब्लड कार्पल्स को हम साथियों एरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। एरिथ्रोसाइट, इसी को ही रेड ब्लड कार्पल्स कहते हैं। क्लियर है? ये साथियों अपन याद रखिएगा, जब कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड पढ़ेंगे तो कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड, रक्त के घटक होते हैं ना, ये दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। एक में आप पढ़ेंगे प्लाज्मा प्लाज्मा, और एक में आप पढ़ने वाले हैं कार्पल्स। क्लियर है ना? कार्पल्स, कार्पल्स होती है कणिकाएं, ये तीन होती है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और कौन होती है सर? प्लेटलेट्स होती है, प्लेटलेट्स। डब्ल्यूबीसी के दो प्रकार पढ़ेंगे अपन, एग्रेनुलोसाइट, एग्रेनुलोसाइट एक होता है ग्रेनुलोसाइट। क्लियर है? एग्रेनुलोसाइट है ना, तीन प्रकार के होंगे, ग्रेनुलोसाइट दो प्रकार के होंगे, लिम्फोसाइट और मोनोसाइट, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट। यहां पर एसिडोफिल, बेसोफिल और क्या साथियों, न्यूट्रोफिल्स, ये तीन जो होते हैं ये किसमें होते हैं? एग्रेनुलोसाइट्स में होते हैं। इनको हम बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं, तो ये सभी बातें अपने को बहुत अच्छे से याद रखना है। देखिएगा जो ब्लड होता है, ब्लड, इससे अलावा जो भाग होता है वो कौन होता है? प्लाज्मा। इस प्लाज्मा का जो परसेंट होता है कितना होता है भाई? 55% होता है। सर प्लाज्मा में लगभग 90 से 92% जो होता है ना वो कौन होता है? जल होता है। 7% इसमें प्रोटीन होती है और इसके अलावा 3% भाग में यहां पर अन्य आयंस मौजूद होते हैं। क्लियर? इसके बाद में 45% भाग में कौन होती है? कणिकाएं जो रक्त में पाई जाती हैं। क्लियर है ना? तो रक्त का संगठन, कंपोजिशन ऑफ ब्लड देखेंगे तो साथियों वहां पर पढ़ेंगे। याद रखिएगा हम यहां पर सेल्स के बाद में एक टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम रहेगा टिश्यूज। क्या नाम रहेगा साथियों? टिश्यूज। इस टिश्यूज के बारे में वो तमाम बातें अपन पढ़ने को देखेंगे। जैसे कि टिश्यूज आप जानते हैं कि टिश्यूज जो होते हैं दोस्तों उत्पत्ति में संरचना में एक समान हो सकते हैं, लेकिन ये कार्य में ना भिन्न भिन्न होते हैं। कोशिकाओं के समूह ही जो होते हैं कौन कहलाते हैं? ऊतक। पादपों में यदि बात की जाए तो पादप ऊतक, और जंतुओं में बात की जाए तो कौन होगा? जंतु ऊतक। क्लियर है ना? जंतुओं को पढ़ना है अपने को। जंतु ऊतक जो शब्द दिया था वो किसने दिया था? बाइकोट ने दिया था। किसने दिया था? बाइकोट ने। और याद रखिएगा ऊतकों का अध्ययन जो किया जाता है वो किसमें किया जाता है? हिस्टोलॉजी में। और ये छोटी छोटी बातें हैं याद रखना। जबकि पादप ऊतकों का जो पादप ऊतक शब्द है वो किसने दिया था? पादपों के लिए एन ग्रीव महोदय ने दिया था। किसने दिया था साथियों? एन ग्रीव महोदय ने। जंतु ऊतक जो है ना, इसको साथियों हम बांटेंगे टाइप में, इसकी चार टाइप होती हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं संयोजी ऊतक की। किसकी बात करते हैं? संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक बोले तो कनेक्टिव टिश्यू। इसके बाद में साथियों हम नेक्स्ट जो बात करते हैं वो बात करते हैं तंत्रिका ऊतक। किसकी बात करते हैं? तंत्रिका ऊतक। तीसरे नंबर पर साथियों हम जो बात करते हैं वो बात करते हैं पेशी ऊतक की। किसकी बात करते हैं? पेशी ऊतक। और यहां पर जो चौथा ऊतक का प्रकार होगा कौन सा होगा साथियों?
देखिएगा संयोजी ऊतक जो है ना एक्टो, मेजो और एंडो तीनों से बनता है। संयोजी ऊतक जो होता है एक्टो, मेजो और एंडो तीनों डर्मों से बनता है। क्लियर है ना? तो अपने को बहुत अच्छे से ये सभी बातें हैं ना ये पढ़ने को मिलेंगी, इनको देखेंगे। क्लियर है साथियों? एक होता है साथियों पेशीय ऊतक, कंकालीय ऊतक जिसे बोलते हैं पेशीय ऊतक, जिसमें हम किससे संबंधित बातें करेंगे? अपने स्केलेटन से संबंधित बातें करेंगे, हड्डियों से संबंधित बातें करेंगे, उपास्थियों से संबंधित बातें करेंगे, मांसपेशियों से संबंधित बातें करेंगे। वन बाय वन करके सभी बातें अपन पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? तो इतना सा अपने को याद रखना है। मानव की सबसे लंबी कोशिका पूछे तो तंत्रिका कोशिका है। कौन है साथियों? तंत्रिका कोशिका। और याद रखिएगा जिराफ की, इसमें आपको याद रखना है मानव में इसकी लंबाई जो होती है ना, मानव में इस तंत्रिका कोशिका की लंबाई जो होती है वो 90 सेंटीमीटर होती है, जबकि जिराफ में अगर बात की जाए तो एक मीटर से ज्यादा होती है। कितनी होगी सब? एक मीटर से ज्यादा। छोटी छोटी बातें हैं, इनको बहुत अच्छे से अपने को क्या करना है साथियों, याद रखना है। आशा करता हूं कि सभी बातें आप बहुत अच्छे से समझ भी पा रहे हैं। क्लियर है? अब देखिएगा अपन चलते हैं थोड़ा सा आगे। कोशिका की सामान्य जानकारी है ना अपने पास में आ चुकी है। अब साथियों अपन बात करेंगे कंपोनेंट्स ऑफ cell, यानी कोशिका के घटक को लेकर। किसको लेकर भाई? कोशिका के घटक को लेकर। तो एक छोटा सा टाइटल आप लगाएंगे, कंपोनेंट्स ऑफ cell या कोशिका के घटक, कोशिका के घटक या कंपोनेंट्स ऑफ cell, कोशिका के घटक, या आप लिख सकते हैं कंपोनेंट्स ऑफ cell. क्लियर है? कोशिका के घटक। साथियों कोशिका के घटक है ना, ये दो प्रकार के होते हैं। कोशिका के घटक साथियों कितने प्रकार के होंगे? दो प्रकार के होंगे। कौन कौन से होंगे? एक होगी कोशिका भित्ति और एक होगा कौन? प्रोटोप्लास्ट। क्लियर है ना? यहां पर मैं लिख देता हूं, एक है कोशिका भित्ति और एक कौन है? प्रोटोप्लास्ट। कोशिका भित्ति जिसे आप कहते हैं cell वॉल, कोशिका भित्ति जिसे आप कहेंगे cell वॉल। क्लियर है ना? इस कोशिका भित्ति को जब अपन हटाएंगे तो यहां पर बचता है कौन? प्रोटोप्लास्ट। कौन बचता है साथियों? प्रोटोप्लास्ट। क्लियर? कौन बचता है भाई? प्रोटोप्लास्ट। इसको हमने बांटा है कितने भागों में? दो भागों में। कितने भागों में बांटा है साथियों? दो भागों में बांटा है। तो कोशिका के जो घटक है ना, इनको कितने भागों में बांटा गया है सर? दो भागों में। यहां पर प्रोटोप्लास्ट को भी लिख देता हूं मैं, प्रोटोप्लास्ट।
क्लियर, समझ में आ गया होगा। अब ये जो प्रोटोप्लास्ट है साथियों, इसको दो भागों में बांटा गया है। एक होता है कोशिका झिल्ली, और कोशिका झिल्ली को जैसे ही हम हटाते हैं तो अपने पास में जो बचता है वो कौन है? प्रोटोप्लाज्म। कौन है भाई? प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म को भी हम दो भागों में बांटेंगे, एक है कोशिका द्रव्य और एक क्या होता है भाई? केंद्रक। क्लियर है ना? तो देखिएगा प्रोटोप्लास्ट को साथियों हम कितने भागों में बांटेंगे? दो भागों में बांटेंगे। ये दो भाग कौन कौन से हैं जरा देखिएगा सर। इनमें से एक भाग होता है कोशिका झिल्ली। कौन भाई? कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली को साथियों आप कहेंगे सेल मेम्ब्रेन। क्या कहेंगे? सेल मेम्ब्रेन कहेंगे। क्लियर है ना? Cell membrane. और आप देखेंगे कि सेल मेम्ब्रेन के को हटाते हैं तो यहां पर एक संरचना बनती है और इस संरचना को सब हम कहते हैं न्यूक्लियस। क्या कहेंगे? न्यूक्लियस कहेंगे, जिसे आप कहते हैं केंद्रक। सॉरी, इसको जब हटाएंगे तो यहां पर बचेगा प्रोटोप्लाज्म। कौन बचेगा? प्रोटोप्लाज्म बचेगा। याद रखिएगा प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म। क्लियर? फिर इस प्रोटोप्लाज्म को हम कितने भागों में बांटेंगे सर? दो भागों में बांटेंगे। अभी मैंने आपको बताया था। ये दो भाग जरा कौन कौन से हैं देखिएगा साहब। ये दो भाग हैं सर। एक भाग तो है कोशिका झिल्ली, सॉरी कोशिका द्रव्य, और दूसरा कौन है सर? न्यूक्लियस। यहां पर मैं कह देता हूं, एक है अपने पास में कोशिका द्रव्य, जिसे आप कहेंगे साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव्य, और ये भाग जो बचा है इसको हम कह देंगे केंद्रक। क्लियर? केंद्रक को कह देते हैं न्यूक्लियस, और ये वाला जो पार्ट है इसको क्या कह देंगे सर? साइटोप्लाज्म कहेंगे। क्लियर है? याद रखिएगा। मान लीजिएगा साथियों अपने पास में यह कोई कोशिका है, यह क्या है? कोई कोशिका। क्लियर है ना? ये कोई कोशिका है और इस कोशिका के अंदर यहां पर ये जो लिक्विड सा एक संरचना आपको भरी हुई दिखाई देगी, इसी संरचना को साहब हम कहते हैं साइटोप्लाज्म। क्या कहते हैं भाई? साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म बोले तो साथियों आप कहेंगे सर कोशिका द्रव्य। ये कोशिका द्रव्य, इस कोशिका द्रव्य में बहुत सारे सेल ऑर्गन्स है ना, ये डूबे रहते हैं। बहुत सारे अपने को क्या मिलेंगे? सेल ऑर्गन्स है ना, ये डूबे हुए मिलेंगे। जैसे कि एक अपन यहां पर बात कर लेते हैं, ये सभी क्या है? सेल ऑर्गन्स है।
ये सभी क्या है साथियों, यहां पर cell ऑर्गन्स है ना, ये आपको डूबे हुए मिलेंगे। ये cell ऑर्गन्स, ये कौन है? ये cell ऑर्गन्स जो कि कोशिका के कोशिका द्रव्य में डूबे हुए मिलते हैं। क्लियर है? तो इनको मैं कह दूं cell ऑर्गन्स, cell ऑर्गन्स। और ये जो है ना, ये कौन है? ये है सर साइटोप्लाज्म। अब साथियों याद रखिएगा, हम जो बात करने वाले हैं वो यूकैरियोटिक कोशिका और प्रोकैरियोटिक कोशिका को भी लेकर के करने वाले हैं। कोशिकीय संरचना और संगठन के आधार पर जो cell होती हैं ये दो प्रकार की होती हैं। वैसे तो साथियों सामान्य रूप से अगर देखें तो तीन प्रकार की होती है, एक होती है यूकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक, एक होती है मीजोकैरियोटिक। मीजोकैरियोटिक में दोनों ही लक्षण अपने को देखने को मिलते हैं, कौन कौन से? यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक के। क्लियर है ना, याद रखिएगा। लेकिन अपने को यहीं पर बातें खत्म नहीं करनी है, हमें प्लांट cell और एनिमल cell के बारे में भी अंतर को देखना है विद डायग्राम के साथ में कि सर कैसी अपने को प्लांट cell दिखाई देती है और कैसी दिखाई देती है एनिमल cell. लेकिन इससे पहले कोशिका द्रव्य में ये जो डूबे कोशिकांग रहते हैं, cell ऑर्गन्स रहते हैं, कई बार एग्जामिनर यहां से बहुत छोटा सा क्वेश्चन कर देता है कि निम्न में से कौन सा कोशिकांग है वह दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग नहीं है या दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग है। ऐसा कौन सा कोशिकांग है जो झिल्ली रहित है, फिर या एकल झिल्ली वाले कोशिकांग कौन सा है, सिंगल मेम्ब्रेन वाले जो कोशिकांग है वो कौन सा है, ये आपसे क्वेश्चन करता है। तो यहां पर साथियों एकल झिल्ली वाले, दोहरी झिल्ली वाले और आप कह देंगे मेम्ब्रेनलेस झिल्ली रहित कोशिकांग है ना, कौन कौन से होते हैं, इनको लेकर के हम बात कर लेते हैं। ये कोशिकांग क्लियर है ना, यहां पर लिख देता हूं मैं कोशिकांग, कोशिकांग, कोशिकांग को ही आप कहते हैं cell ऑर्गन्स। क्लियर है ना, क्या कहेंगे भाई, cell ऑर्गन्स कहेंगे साथियों। तो देखिएगा यहां पर छोटी सी बात अपने को याद रखनी है, जैसे कि आप पीछे पढ़ करके आए हैं, ये सारे क्या हैं, cell ऑर्गन। अब इनमें से सर एकल झिल्ली वाले कोशिकांग कौन से हैं, दोहरी झिल्ली वाले कोशिकांग कौन से हैं। तो यहां पर साथियों मैं आपसे जो बात करने वाला हूं ये बात करूंगा एकल झिल्ली वाले। कौन से भाई, एकल झिल्ली वाले कोशिकांग। यहां पर लिख देता हूं एकल झिल्ली वाले, एकल झिल्ली वाले कोशिकांग या सिंगल मेम्ब्रेन।
single membrane. Clear है, याद रखिएगा। तो एकल झिल्ली वाले कोशिकांग में सबसे पहले आप याद रखेंगे जैसे कि गोल्जी काय, गोल्जी काय, गोल्जी काय को साथियों आप क्या कहते हैं? गोल्जी बॉडी कहते हैं। क्लियर। इसके बाद में सेकंड नंबर पे अपने को याद रखना है अंतः प्रद्रव्यी जालिका, अंतः प्रद्रव्यी जालिका, जिसे आप कह देंगे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अंतः प्रद्रव्यी जालिका। क्लियर है। तीसरे नंबर पर साथियों याद रखना है आपको लाइसोसोम। लाइसोसोम जिसे आप आत्मघाती थैली कहते हैं, यह भी एकल झिल्ली युक्त कोशिकांग है। कौन सा है? एकल झिल्ली युक्त कोशिकांग। इसके बाद में आपको याद रखना है रिक्तिकाएं, रिक्तिकाएं जिन्हें अपन कहते हैं सर वैक्यूल्स। क्या कहते हैं? वैक्यूल्स। यहां लिख देता हूं रिक्तिकाएं। रिक्तिकाएं जो होती हैं इन, इनको कहते हैं वैक्यूल। और इसके बाद में ठीक अगला जो नंबर आता है वो किसका आता है सर? माइक्रोबॉडीज का आता है, या फिर हम कहते हैं सूक्ष्म काय, सूक्ष्म काय, या फिर आप कह देंगे माइक्रोबॉडीज, माइक्रोबॉडीज कहते हैं। क्लियर है ना? तो ये जितने भी कोशिकांग आपने लिखे हैं ये सब के सब सिंगल मेम्ब्रेन वाले हैं। अब बात करते हैं डबल मेम्ब्रेन। कौन से भाई? डबल मेम्ब्रेन, डबल मेम्ब्रेन युक्त कोशिकांग। इसमें साहब आपको याद रखना है कौन कौन है। जैसे कि सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो यहां पर अपने को याद रखना है नंबर एक कौन है, आप लिख सकते हैं क्लोरोप्लास्ट या हरित लवक। हरित लवक इसको आप कह सकते हैं क्लोरोप्लास्ट। क्लियर। सेकंड नंबर पे अपने को याद रखना है माइटोकॉन्ड्रिया, या फिर इसे आप कह सकते हैं सूत्रकणिका, माइटोकॉन्ड्रिया। क्लियर है ना? इसके बाद में तीसरे नंबर पर अपने को याद रखना है न्यूक्लियस, केंद्रक।
ये भी दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग है। इसके बाद में साथियों हम बात करेंगे मेम्ब्रेनलेस। किसकी बात करने वाले हैं? मेम्ब्रेनलेस या झिल्ली रहित कोशिका, या बात करने वाले हैं हम झिल्ली रहित कोशिकांग को लेकर। झिल्ली रहित कोशिकांग में साथियों सबसे पहले अपने को याद रखना है राइबोसोम। राइबोसोम, राइबोसोम, राइबोसोम के बाद में अपने को याद रखना है तारककाय। तारककाय या आप किस इसे कह सकते हैं सेंट्रोसोम। ये वही तारककाय हैं जिसकी खोज जो की थी वो किसने की थी? बोवेरी नामक, सटन बोवेरी नामक वैज्ञानिक ने की थी, बोवेरी ने। क्लियर है ना? ये केवल तारककाय जो होते हैं केवल और केवल एनिमल सेल्स में पाए जाते हैं, जंतु कोशिका में पाए जाते हैं, और इनका जो प्रमुख कार्य होता है वो कोशिका विभाजन में सहायता करना होता है। इनका प्रमुख कार्य साथियों क्या होता है? कोशिका विभाजन में सहायता करना। तो साथियों आपने यहां पर जो भी बातें की हैं ये किसको लेकर के की हैं? कोशिकांग को लेकर के की हैं। अब बात है ना यहीं पर खत्म नहीं हो जाती है। इन सभी कोशिकांग को अपन क्या, इनकी सबसे पहले बात करने वाले हैं, अपन बात करेंगे स्ट्रक्चर की। क्लियर है ना? फिर साथियों वर्ड गिवन बाय किसने, इनके खोजकर्ता डिस्कवरी, डिस्कवर्ड बाय कौन है, ये जो cell ऑर्गन्स है ना इसके बारे में बात करेंगे। फिर इनका इंपॉर्टेंट जो वर्क है ना इसके बारे में बात करेंगे, और इनकी संरचना किस प्रकार से दिखती है और इनका एनी नेम क्या हो सकता है ये भी अपन बात करेंगे। तो तमाम बातें अपन यहां से जुड़ाएंगे और एग्जाम में इनसे भाई याद रखिएगा एमटीआर डालना है आपको, मुझे तो रटना है। एग्जाम में हंड्रेड प्लस वन परसेंट यहां से क्वेश्चन आता है, यहां से हंड्रेड प्लस वन परसेंट क्वेश्चन आता है, याद रखेंगे ये सभी चीजें। ये अपन कल की क्लास में थोड़ा सा किसको नेक्स्ट बढ़ाएंगे आगे। तो देखिएगा आज की क्लास में कुल मिलाकर के हमने जो बात की है वो यहां से पढ़ना स्टार्ट किया है हमने कोशिका की सामान्य जानकारी के बारे में। कोशिका की सामान्य जानकारियां की अगर मैं बात करूं तो संसार की सबसे बड़ी कोशिका जो है या लार्जेस्ट cell है वो कौन है? शुतुरमुर्ग का अंडा है। इसका आकार भी आपने देखा है सर तेरह सेंटीमीटर इंटू सत्रह पॉइंट पांच सेंटीमीटर, जिसे हम डायमेंशन में व्यक्त करते हैं। इसके बाद में सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका सर लेड लाई होती है। कौन होती है? लेड लाई, याद रखेंगे। इसके बाद में सर हमने प्लांट में बात की है कि प्लांट में सबसे बड़ी कोशिका अगर बात की जाए तो किसकी होगी? एसिटाबुलेरिया एक कोशिकीय शैवाल। शैवाल दोस्तों एल्गी है, ठीक है। कौन है भाई? एल्गी। शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है सर?
शैवालों का अध्ययन कहलाता है फाइकोलॉजी और कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी। इसके बाद में आपने देखा कि प्लांट की सबसे छोटी कोशिका की बात कर ली जाए तो सर माइकोप्लाज्मा गैलियोसेप्टिकम है। ये जो माइकोप्लाज्मा होता है इसी को हम पादप जगत का जोकर या जोकर ऑफ प्लांट किंगडम के नाम से जानते हैं। इसके बाद में साथियों आपने देखा है कि सबसे लंबी कोशिका अगर आपसे पूछ ली जाए प्लांट की तो कौन सी है? रेमिक फाइबर। रेमिक फाइबर को एग्जामिनर जो देता है वो किस नाम से देता है? बोहेमेरिया नाम से देता है। तो इस बोहेमेरिया को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, यहां पर स्टार मार्क लगा लेना है। इसके बाद में साथियों आपने देखा मानव में सबसे छोटी कोशिका कौन है? शुक्राणु। जैसे कि आप ये डायग्राम बना हुआ देख पा रहे हैं, यहां पर आपको अंडाणु में ये साथियों संरचना दिखाई दे रही है, कोरोना रेडिएटा और कोरोना जोना पेल्यूसिडा। इसको भेदने का जो कार्य करता है ये शुक्राणु का अग्रभाग ही करता है। शुक्राणु के इस अग्रभाग को क्या कहते हैं सर? एक्रोसोम कहते हैं। और इसकी गर्दन वाला जो भाग होता है यहाँ पर साथियों आपको कौन देखने को मिलता है? गोल्जी बॉडी देखने को मिलता है, गोल्जी काय। और इसके मध्य भाग में यहाँ पर आपको जो संरचना देखने को मिलती है ये कौन होती है साथियों? माइटोकॉन्ड्रिया। और ये इसका पिछला भाग है जो पूंछ वाला भाग होता है, ये क्या करता है? शुक्राणु को गति करने में यानी चलायमान करने में क्या करता है? सहायता करता है। क्लियर। इसके बाद में मानव में सबसे बड़ी कोशिका पूछ ली जाए तो कौन सी है? अंडाणु। दोस्तों स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया और ऊजेनेसिस की प्रक्रिया से शुक्राणु जनन और अंड जनन से शुक्राणु और अंडाणु का निर्माण होता है। जैसे इनमें फर्टिलाइजेशन होगा, गैमेट बनेगा, गैमेट आगे परिवर्तित होकर के जाइगोट बनेगा, युग्मनज बनेगा और यही युग्मनज माता के गर्भाशय में एम्ब्रियो के रूप में पलता है। क्लियर है ना? ये सभी बातें अपने को छोटी छोटी हैं जिनको याद रखना है। इसके बाद में मानव की सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तंत्रिका कोशिका, जिसे न्यूरॉन cell कहते हैं। क्लियर है ना? इसका जो कार्य है वो सूचनाएं जो होती हैं, संवेदनाएं जो होती हैं, स्टिमुलस जो होते हैं, इनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना होता है। जैसे कि साथियों आप जानते हैं हम ठंडे गर्म को महसूस कर पाते हैं कि ये ठंडा है या गर्म है, सुई की चुभन है, इसको महसूस कर पाते हैं। अगर अपने को ऐसा लगता है तो ये जो तंत्रिका कोशिकाएं होती है इनका संबंध जो होता है हमारे ब्रेन से होता है, ब्रेन तक, ब्रेन से मिली हुई होती है ये। तो ये क्या करती है? सूचनाओं को हमारे मस्तिष्क तक संप्रेषित करने का कार्य करते हैं। इसके बाद में अगर क्वेश्चन आ जाए मानव शरीर के आकार के हिसाब से सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, तो सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? आरबीसी, जिनको हम एरिथ्रोसाइट या फिर रेड ब्लड कार्पल्स के नाम से जानते हैं, लाल रक्त कणिकाओं के नाम से जानते हैं। साथियों याद रखिएगा जब हम components sorry composition of blood पढ़ते हैं, ब्लड का संगठन पढ़ते हैं, तो यहाँ पर प्लाज्मा और क्या आता है? कार्पल्स आते हैं। कार्पल्स तीन प्रकार के होते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। क्लियर है ना? तो डब्ल्यूबीसी के दो प्रकार के होते हैं, एग्रेनुलोसाइट और एक होता है ग्रेनुलोसाइट। एग्रेनुलोसाइट तीन प्रकार की होती है, इओसिनोफिल या एसिडोफिल्स कह सकते हैं, बेसोफिल्स कहते हैं और न्यूट्रोफिल्स है। इसके बाद में इसका ग्रेनुलोसाइट या कणिका में जो पार्ट होता है डब्ल्यूबीसी का, ये दो प्रकार की होती है, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट। जब अपन रक्त को पढ़ेंगे, जब कनेक्टिव टिश्यूज को पढ़ेंगे तो वहां पर इनको विस्तार से हम पढ़ने वाले हैं। क्लियर है साथियों? इसके बाद में आपने देखा है कोशिका के घटक। कोशिका के घटक को लेकर के बात करूं तो दोस्तों कोशिका भित्ति, और कोशिका भित्ति को जैसे ही हटाते हैं तो प्रोटोप्लास्ट, प्रोटोप्लास्ट वापस से दो भागों में बढ़ जाता है, कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली को हटाते हैं तो प्रोटोप्लाज्म बनता है। प्रोटोप्लाज्म को क्या कहते हैं? जीव द्रव्य। जीव द्रव्य का जो निर्माण होता है वो कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य दोनों से होता है। क्लियर है ना? तो इसे जीव द्रव्य जो नाम दिया है वो किसने दिया है? डुजार्डिन ने, सॉरी डुजार्डिन ने इसकी खोज की है। और इसे जो नाम दिया है वो किसने, किसे, किसने दिया है सर? पुरकिंजे ने। और पुरकिंजे नामक वैज्ञानिक ने इसे जीवन का भौतिक आधार भी बताया है। क्लियर है ना? किसको भाई? यहां पर प्रोटोप्लाज्म को। ये प्रोटोप्लाज्म साथियों दो भागों में बढ़ जाता है, एक तो होता है कोशिका द्रव्य, एक कौन सा होता है केंद्रक द्रव्य। ठीक है, कोशिका द्रव्य में ये सारे कोशिकांग जो है ना ये डूबे रहते हैं। और इसके बाद में यहाँ पर ये कौन कौन से कोशिकांग हैं जो कि कोशिका के कोशिका द्रव्य में डूबे रहते हैं, इनमें एकल झिल्ली वाले हैं, डबल झिल्ली वाले हैं और मेम्ब्रेन लेस वाले हैं, झिल्ली रहित वाले कोशिकांग हैं। तो इन तमाम कोशिकांगों को साथियों आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। क्लियर है? आशा करता हूं कि आज की क्लास आपको बहुत अच्छे से समझ में आई है और लगातार इसीलिए आपको हमारे साथ में जुड़ा रहना है, Ashish Sir के साथ में जुड़ा रहना है साथियों। अगर आप अपनी तैयारी को सुनिश्चित अच्छे ढंग से करना चाहते हैं तो और भी बेहतरीन करना चाहते हैं तो हमारे इस प्लेटफॉर्म के साथ में Apni University rpsc Exam के साथ में जुड़ना पड़ेगा, Ashish Sir के साथ में जुड़ना पड़ेगा। निश्चित रूप से आप 2nd Grade पढ़ रहे हो चाहे 1st Grade पढ़ रहे हो, क्लियर है ना, तो आपको निश्चित रूप से हम सिलेक्शन की ओर लेके जाएंगे। तो सभी प्यारे साथियों का यहाँ पर थैंक यू सो मच इस लाइव सेशन में जुड़ने के लिए। आशा करते हैं सभी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई हैं। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद एक नए टॉपिक के साथ कल वाली क्लास में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।